नमस्कार, मैं नरेश कुमार और आप देख रहे हैं DPK NEWS चैनल। चुनावों का बिगुल बज चुका है। पंचायती राज चुनावों का बिगुल बजते ही सरपंचों ने भागदौड़ शुरू कर दी है। अपने अपने जनता के वोटरों को लुभाने के लिए लोगों से प्रयास करने शुरू कर दिए हैं। आज हम पहुंचे हैं खारवाली ग्राम पंचायत में, जो विधानसभा खाजूवाड़ा जिला बीकानेर में पड़ती है। आज बात करेंगे नानक जी ज्याणी से और जानेंगे क्या क्या विकास के मुद्दे हैं और किन किन विकास के मुद्दों पर वह चुनाव लड़ रहे हैं। तो सर, आपका पहले तो पूरा परिचय।
मेरा नाम नानक़ राम ज्याणी है, जो एम एफ आर से पहले गांव मेरा मोटोड़ा ही था, लूणकरण तहसील में था। उन्नीस सौ सत्तासी से मैं इस छतरगढ़ में आ गया था और अभी ग्राम पंचायत खारवाली में हूँ मैं। और छक चक छः सी एम लगता है और जाति से मैं जाट हूँ और अभी चुनाव की पूरी तैयारी कर रखी है और चुनाव लड़ भी रहे हैं।
सर, बात करें विकास की तो इस बार आपके क्या क्या वादे हैं चुनाव लड़ने से पहले, और इससे पहले आपने कोई चुनाव लड़ा था?
जी, लड़ा था। मैंने कृषि मंडी का चुनाव लड़ा था एक बार, वो काफ़ी साल हो चुके हैं, आज से पंद्रह साल पहले जो कृषि मंडी का चुनाव लड़ा था, उसमें जो कृषि मंडी ऊन मंडी का चुनाव होता है अपने क्षेत्र बीकानेर जिले की ग्यारह पंचायतों का चुनाव होता है, उसमें जो डायरेक्टर, सरपंच और उनके वोट पड़ते हैं, तो उसमें चुनाव लड़ा था।
सर, मैं जानना चाहूँगा इस बार ग्राम पंचायत में आपके क्या क्या वादे हैं, किन किन वादों को लेकर आप चुनाव प्रचार में चल रहे हैं, आज बात करें तो।
हाँ जी, मेरा वादा सबसे पहले है शिक्षा का। हमारे गांव में एक छोटा सा स्कूल है, लेकिन उसमें स्कूल में कमरे कम है। हम ये चाह रहे हैं कि हमारे गांव में बड़ी स्कूल बने, कॉलेज बने, हमारे गांव के लड़के बच्चे छोटे मोटे सब अच्छे पढ़ के लिखे होशियार हो। पढ़ने के बाद में सब कुछ होता है, पढ़ाई सबसे बड़ी चीज़ होती है। मैं पहला मुद्दा तो पढ़ाई का रखता हूँ, शिक्षा का। जो शिक्षा होगी तो सब कुछ होता है, शिक्षा से देश का विकास बढ़ता है। उसके उपरांत जैसे हमारे गांव में पानी की समस्या, एक वाटर वर्क्स ज़रूर है, गांव में सप्लाई ज़रूर है, लेकिन आधे घरों में सप्लाई ज़रूर आधी है, तो आधे गांव हमारा सप्लाई के बगैर मतलब अभी इधर उधर घूम रहे हैं, भटक रहे हैं। तो मैंने उसके लिए पूरा प्रयास करूंगा कि उनका पूरा पूरा पानी गांव में टूटी से घरों में सब गांव में पहुँचे, घर घर। तीसरा मुद्दा ये कि हमारे गांव में जो विकास अधूरा पड़ा, जैसे गांव घरों में ये सड़क थी चक्कों में और ढाणियों में, वो अधूरी पड़ी है, वो पूरी कराऊंगा। जैसे खाड़ों की पुलिया बाकी पड़ी है, पुलिया बनाऊंगा। और हमारे चक में जो कई समस्या है कि जो हमारे चकों में कई आबादियों की जो अभी तक समीकरण नहीं बैठा है, जैसे कई गांव में तो स्कूल बन चुकी है, जैसे छः आर एम जो मोहन जी वगैरह या दराज जी, ओम जी मेघवाल वगैरह बैठे हैं, वो मेघवालों की आबादी है, ऐसी की आबादी है, उनमें अभी तक स्कूल नहीं बना है, न कुंड बना है, न कुआं बना है, न तालाब बना है। मैं उसके लिए सबसे पहले स्कूल और उसके बाद उस गांव में डिग्गी या ट्यूबवेल बनाऊंगा। और चार आर जे डी मेरा लक्ष्य है, आबादी में हमारी चार आर जे डी हमारे में पड़ती है, उस गांव में पानी सप्लाई का कोई साधन नहीं है, डिग्गी पुरानी बनी उसमें पानी नहीं है, उसका मैं वहाँ से डिग्गी द्वारा प्लस से ट्यूबवेल द्वारा बनाकर उस गांव में पूरी पूरी पानी की सिंचाई करूँगा।
पेयजल की व्यवस्था की।
पेयजल की बहुत जरूरी है।
सर आज बात करें ग्राम पंचायत में सड़कों की, सड़कों की कंडीशन बहुत बुरी हो जाती है और जनता भी आस करती है कि हम शहरों की तरह दिखे, तो सड़कों के लिए आपके द्वारा क्या प्रयास किए जाएंगे?
हाँ जी, जरूर। देखो, सड़कों का द्वारा बहुत ज़रूरी है प्रयास करना। मैंने अभी पिछले टाइम भी, भी बात करता रहा था विश्वनाथ जी से कि सर अपने पंचायत में काफ़ी सड़कें टूटी पड़ी है, जैसे दस ग्यारह की सड़क छः सी, जैसे मेन सड़क से नौ रांजाली की सड़क टूटी हुई पड़ी है, उसके लिए मैं पूरा प्रयास करके इस सड़क को पूर्ण कराऊंगा। बीच में हमारा गांव विलेज रांजाली नौ C S village revenue village है, जबकि हमारे रेवेन्यू विलेज में अभी तक वो खड़ुंजा वो सड़क कच्ची रोड है एक किलोमीटर, तो वो पूर्ण कराने के लिए गांव को जोड़ना चाहिए। उस गांव से जोड़ करके दस सी एस टी बूढ़ेवाली और बूढ़ावाली से दस आर एम जोड़ते हुए और ग्यारह आबादी का सड़क जोड़ना अनिवार्य है। जैसे खाड़ों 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 के पुलिये बाकी है, सारे खाड़ों के पुलिया बना करके और गांव की सुविधा बढ़ाएं।
सर आपने अभी किसानों की बात की, खाड़ों की, तो मैं बात करना चाहूँगा कि आवारा पशु विचरण करते हैं, बहुत दुखदा होती है, इनके लिए आवारा पशुओं के लिए किसानों के फसलों की रखवाली के लिए आपके द्वारा क्या प्रयास किए जाए?
जी हाँ जी, बहुत बहुत मैं यही सोच रहा था, आपने पूछ लिया मेरे को कि हमारे गांव में गायों के लिए मैं एक गौशाला का निर्माण कराना चाहता हूं और उसमें हम गौशाला का हमारे क्षेत्र से लोगों से कैसे करके और गायों को एक, एक, एक नया जीवन दान देने के लिए उनका हम पशु चा, जो चारा है और है वो उपलब्ध कराएंगे और गौशाला बनाएंगे और उनका अच्छा भविष्य बीतता जाएगा पशुओं का। तो हमारा पशु के साथ पशु के साथ हमें जो हमारा तो लक्ष्य है, हम गाय पशु रखते हैं तो उनको भी रखना जरूरी है।
सर आपने कभी समाज सेवा के अलावा अन्य कोई समाज के पद कोई है आपके पास?
नहीं जी, पद तो नहीं है जी, मैं तो सिर्फ समाज सेवा की सोच रहा हूँ। और मैं से मेरे दिल में यही ये है कि हमारी समाज जैसे समाज समाज में सब होता है, हम मेरे से मेरे कोई जाति मजहब नहीं है, मैं जाति के जाट हूँ, मैं सबको एक समान समझता हूँ। मेरा यही ध्येय है कि सब सम्मानित, सब भाई हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब भाई भाई हैं, हम सब के साथ रहना चाहता हूँ और सबका विकास करना चाहता हूँ और सब मेरे साथ रहना चाहते हैं।
जनता को क्या संदेश देना चाहोगे, क्या कहना चाहोगे?
जनता को ये संदेश देना दूंगा कि भाई आप मेरे साथ हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं मेरे जीवन में आपके साथ विकास की गति बढ़ाता जाऊंगा, आप मेरी साथ रहना।
आपके सामने कितने उम्मीदवार चुनाव लड़ रहे हैं तो और जीतने के बाद आपका रवैया कैसा रहेगा उनके साथ?
देखो, मेरे सामने उम्मीदवार फिलहाल तीन उम्मीदवार नज़र आ रहे हैं और मेरा जीतने के बाद में सबसे पहले लक्ष्य मैंने आपको बता भी चुका हूँ कि शिक्षा, पढ़ाई, पानी, बिजली, सड़क, पुलिया और गौशाला के बारे में बताया भी है कि गौशाला बनाओ और गायों को भी बराबर अपने हिसाब से उसका भी भरण पोषण कराता रहूँ।
सर, ज़्यादातर मुद्दा रहता है ग्रामीण क्षेत्र में नरेगा का, तो नरेगा के लिए आपके द्वारा क्या प्रयास किए जाएंगे?
देखो, नरेगा बहुत अच्छा है, वो केंद्र सरकार ने योजना चला रखी है कि गरीब लोग हैं, बैठे हैं, खाली बैठे हैं, तो इसके लिए गवर्नमेंट ने अच्छा काम किया है। और गवर्नमेंट के दो, दो जैसे आज दिहाड़ी आती है गरीब के लिए, तो बहुत शोभा बात है, नरेगा काम चलना भी चाहिए ताकि आम जनता के घर में दो पैसे आएंगे, वो भी दाल रोटी लाएंगे और हमें बड़ी खुशी है कि नरेगा भी चलना चाहिए।
आज हमने बात की खारवाली ग्राम पंचायत के सरपंच प्रत्याशी नानक जी ज्याणी। उन्होंने बताया कि ग्राम पंचायत का चौमुखी विकास करूंगा, चाहे शिक्षा, चिकित्सा, पेयजल व सड़कों का निर्माण किया जाएगा। यह तो आने वाला समय ही बताएगा कि इन्होंने क्या विकास किया है या नहीं, सरपंच बने हैं या नहीं। देखते रहें DPK NEWS चैनल। मैं नरेश कुमार, कैमरा पर्सन मुंशीराम डागला के साथ।